चलो रे चलो रे चलो चलो रे चलो रे चलो चलो जहाजपुर।
चिंतामणि श्री पारसनाथ भगवान की। भूगर्भ से प्रकटित अतिशयकारी जहाज मंदिर में विराजमान श्री मुनि सुव्रतनाथ भगवान की। विश्ववंदनीय श्री Mahaveer Bhagwan की। जिनवाणी माता की। परम पूज्य आचार्य गुरुदेव श्री सन्मति सागर जी महाराज की। धर्म स्नेही बंधुओं, संसार की समस्त वस्तुओं में गुण है। पॉजिटिव हो तो गुण है और नेगेटिव हो तो अवगुण है। गुण ही अवगुण बनते हैं, गुण ही दोष बनते हैं। जब दोष का विपरीत पना आ जाता है तो गुण हो जाता है, और गुण का विपरीत पना आता है तो दोष हो जाता है। जैसे अंधेरा है, अब इसका उल्टा करो उजाला हो गया, उजाला का उल्टा करो अंधेरा हो गया, ऊपर का उल्टा करो तो नीचे हो गया। यानी जहाँ विपरीतता आ गई वहाँ दोष आ गया, और उससे विपरीत हो गया तो गुण हो गया। तो गुण और दोष, जो अभी सम्यक दर्शन की चर्चा चल रही थी, आठ अंग होते हैं, आठ गुण होते हैं। उन गुणों का पालन किया जाए तो दोष दूर हो जाते हैं और सम्यक दर्शन की प्राप्ति हो जाती है, है ना। इन गुण ते विपरीत दोष वसु तिनको सतत खिपावे। इन गुण ते, जो आठ गुण ये बताए हैं, इन गुण ते विपरीत दोष वसु, इन गुणों को विपरीत करते हैं तो वसु यानी आठ दोष हो जाते हैं। दोष कितने होते हैं? अरे बोलिए ना, आप बताइए, दोष कितने होते हैं? आठ। आप कितने कह रहे हैं? अठारह हैं। गुण कितने होते हैं? गुण अट्ठाईस होते हैं। गुण, मूल गुण नहीं पूछ रही हूँ, गुण पूछ रही हूँ।
आपने मूल गुण बता दिए कि वो अट्ठाईस होते हैं। यदि अट्ठाईस होते हैं तो फिर उपाध्याय के पच्चीस होते हैं, हैं आचार्यों के छत्तीस होते हैं, सिद्ध भगवान के आठ होते हैं, अरिहंत भगवान के छियालीस होते हैं। उन्हें कैसे छोड़ सकते हैं? फिर तो उन सबका पूरा हाँ टोटल करना पड़ेगा, फिर उतने गुण हो जाएंगे, है ना। तो अब मैं आपसे पूछती हूँ, गुण कितने होते हैं? दोष आठ हैं तो गुण भी आठ ही होंगे। बहुत अच्छा, आपने जो सुना उसके हिसाब से उत्तर बहुत अच्छा दिया है, क्योंकि आपने ये सुना कि सम्यक दर्शन के आठ अंग होते हैं, आठ गुणों का पालन होता है, तो आठ उसके बदले में दोष हो जाएंगे, है ना। अच्छी बात है। लेकिन आपने कल का प्रवचन नहीं सुना था, इसलिए आप केवल आठ कह रहे हैं। कल मैंने अठारह दोष बताए थे। कितने दोष? अठारह, है ना। क्षुत पिपासा जरा तंक जन्मांतक भयस्मया नाराग द्वेष मोहश्च यस्याप्ता स प्रकीर्त्यते, है ना। भूख, प्यास, खेद, चिंता, जन्म, मरण, मोह, राग, द्वेष, पसीना, रोग, शोक, भय, विस्मय, ये सब मैंने अठारह दोष बताए थे। यानी जो अठारह एक्टिविटी हमारे जीवन में चौबीस घंटे चलती है वो दोष है, उसमें से एक भी गुण नाम की चीज नहीं है। जैसे सबसे पहले बताया था भूख, है ना, कल बताई थी ना भूख। भूख यानी वही आहार संज्ञा, खाने वाला मामला। तो सुबह से शाम तक क्या करते हो? ज़्यादा से ज़्यादा दिमाग कहाँ रहता है? अरे बोलिए ना, खाने में रहता है। तुम्हारा दिमाग खाने में रहता है। और जो पशु और पक्षी हैं उनका दिमाग कहाँ रहता है? उनका भी खाने में रहता है। यानी पशु पक्षी भी दिन भर खाने ही खाना करते रहते हैं और मनुष्य भी दिन भर खाना ही खाना करता रहता है, तो दोनों में अंतर क्या हुआ? वो भी सारे दिन खाना ढूंढते हैं, इस मोहल्ले से उस मोहल्ले, उस मोहल्ले से उस मोहल्ले। चिड़िया है तो एक छत से दूसरी छत, दूसरी छत से दूसरा आंगन, दूसरे आंगन से तीसरा आंगन, वो भी दिन भर खाना ढूंढती है। और मनुष्य भी केवल खाने में ढूंढता रहता, किस होटल में जाऊं, इस होटल में जाऊं कि उसमें जाऊं, यहाँ जाऊं कि वहाँ जाऊं, इस रेस्टोरेंट में जाऊं, वहाँ की चाय अच्छी होती है, वहाँ का कॉफ़ी, वहाँ का ये, वहाँ का वो, वो भी यही ढूंढता रहता है। तो दोनों में क्या अंतर हुआ? खाने के स्तर पर दोनों एक हैं।
अंतर कहाँ पैदा होता है? मनुष्य उपवास करता है और पशु पक्षी नहीं करते हैं, अंतर यहाँ हुआ। मनुष्य एकासन करता है, पशु पक्षी नहीं कर सकते हैं, ये अंतर हुआ। उन्हें तो खाना दिखा और शुरू, फिर वो खुद को कंट्रोल नहीं करेंगे। लेकिन हाँ, रात में नहीं खाते वो, तो इसलिए नहीं खाते कि उनका त्याग है। क्या वो रात में इसलिए नहीं खाते कि उनका त्याग है? नहीं नहीं नहीं, खाने का कल्चर नहीं है वहाँ पे, वहाँ प्रकृति रूप नहीं खाते हैं, स्वयं वहाँ रात को खाने के भाव नहीं बनते हैं, उजाला होते उनकी चोंच बंद हो जाती है। लेकिन इस मनुष्य का मुंह, इसको बंद करना बड़ा मुश्किल है, ना खाने में ना बोलने में, दोनों में इस पर कंट्रोल नहीं है, दोनों को इसने अनकंट्रोल कर रखा है, लिमिट नहीं है किसी चीज़ की खाने पीने में। तो कल भी बताया था, यदि गाड़ी में ब्रेक ना हो तो एक्सीडेंट होता है, और खाने में ब्रेक ना हो तो बीमारी का एक्सीडेंट होता है। ऐसी चोट लगती कि वह सब छूट जाता है। फिर डॉक्टर कहता है चीनी मत खाना, शुगर हो गई है, घी मत खाना, आपका हार्ट में ब्लॉकेज हो गई है। कहते नहीं कहते, नमक मत खाना, आपका बी पी हाई रहता है। कहता है ना कि भाई ऐसा क्यों, ज़्यादा खा लिया, जितना खाना चाहिए था एक जीवन में सत्तर साल में इंसान को जितनी चीज़ खानी चाहिए है वो चालीस साल में खा के ख़त्म कर देता है। इसलिए बीमारियां हो जाती हैं। फिर वो बीस तीस साल जो बचे हैं वो अब उसमें त्याग करो। त्याग की वजह से त्याग नहीं किया है, शरीर की वजह से त्याग किया है, है ना। जबकि भगवान महावीर कहते हैं कि भाई सात दिन में एक दिन घी का त्याग करो, एक दिन तेल का करो, एक दिन दूध का करो, एक दिन चीनी का करो, एक दिन हरी सब्जी का करो, ऐसे एक एक दिन त्याग करोगे तो इससे स्वयं पे कंट्रोल भी होगा, संयम भी आएगा। और संयम तो आएगा ही आएगा, शरीर में जो ज़्यादा चला गया है एक दिन उपवास किया तो वो सारा मैनेज भी हो जाएगा, है ना। तो भोजन दोष है, क्या है? दोष है। कल काफ़ी चर्चा हुई थी इस विषय पर कि इसको सबसे पहले नंबर पे रखा गया है। किसको?
भोजन को। आप सब चीज़ के बिना रह सकते हो मगर भोजन के बिना नहीं रह सकते हो। घर में यदि किसी की मृत्यु हो गई है और आप लोगों ने खाना नहीं खाया है तो क्या सोचते हो, ये जल्दी जाएं और हम जल्दी खाना खाएं। अब खुद के घर में तो बना नहीं सकते हैं, अब स्थिति किसी के भी साथ में आ सकती है, तो ऐसे समय पे पड़ोसी काम आते हैं, खाना बना के ले आते हैं, भाई सब खाना खा लो आप पहले। यानी रोते रोते भी डालना पड़ता है। मन में खेद है, मन में दुख है, खाना तो फिर भी खाना ही पड़ता है। ये इतनी मजबूरी है इस खाने की कि इंसान अनंत काल से बस इसी में जी रहा है। बंधुओं, पहले दोष का नाम है क्षुधा। क्या नाम है? क्षुधा। क्षुधा यानी भूख। भूख एक बीमारी है और भोजन एक दवाई है। क्या कहा मैंने? भूख एक बीमारी। आप लोग जब पूजा करते हो तो पूजा में जो चढ़ाते हो ना, क्षुधा रोग विनाशनाय नैवेद्यम निर्वपामीति, इस चटक से क्या हमारी भूख खत्म हो सकती है? वो तो केवल याद दिलाती है, वो केवल आपको स्मरण दिलाने के लिए है कि भूख एक बीमारी है, इस पे कंट्रोल करो। पूजा से भूख खत्म नहीं होगी, लेकिन पूजा के माध्यम से जो ज्ञान हुआ है उस ज्ञान से जब हम आचरण में लाएंगे उससे भूख खत्म होगी। पूजा के माध्यम से तो हमने इतना याद किया है, भगवान आप भोजन नहीं करते हो और हम दिन भर खाते हैं, भगवान एक ये बीमारी है, आपकी ये बीमारी खत्म हो गई है और ये बीमारी मुझे बहुत सता रही है, उससे ये याद दिलाया जाता है, कहीं आप भूल ना जाओ, इसलिए कहते हैं रोज पूजा करो ताकि आपको रोज याद आ जाए कि भूख एक बीमारी है। क्षुधा रोग विनाशनाय नैवेद्यम नृपामिति स्वाहा। इधर क्षुधा रोग का तो अर्घ चल रहा है, ये तेरे यहाँ क्या बना आज? अरे कल मैंने रसगुल्ले बनाए थे, वो तो कढ़ाई में ही फैल गए थे। दूसरी कहेगी अच्छा अच्छा आपकी बार मैं आ जाऊंगी, मैं बता दूंगी कैसे बनाए जाते हैं, मैं बहुत अच्छे बना लेती हूँ। अरे बोलिए ना, हैं? यानी एक होती है पूजा करना जुबान से और एक होती है पूजा करना भाव से। आप कैसी पूजा करते हो? आप ये कब से चढ़ा रहे हो क्षुधारोग विनाशनाय नैवेद्यम निरपामति स्वाहा, कब से चढ़ा रहे हो? आपके अंदर फीलिंग आई कि ये बात बिल्कुल सही लिखी है?
आपके अंदर ये भाव उमड़े कि भगवान आपके भूख का नाश हो गया है और मैं दिन भर खाता हूँ, कहाँ तक खाऊं भगवान, वो दिन कब आएगा जिस दिन मेरा भी भोजन छूट जाएगा और क्षुधा रोग नाश हो जाएगा। ऐसे भाव पैदा हुए? यदि नहीं हुए तो समझना केवल पूजा, अब मैं क्या कहूँ, पूजा केवल दिखाने के लिए या केवल इसलिए कि हमारी घर गृहस्थी ठीक ठाक रहे इसलिए करी है। पूजा, द्रव्य पूजा को भाव पूजा बनाना है। क्या? द्रव्य पूजा को भाव पूजा बनाना है। यदि द्रव्य के साथ भाव नहीं है तो पूजा अधूरी है। भगवान को तुम्हारी चटक से क्या लेना देना? किससे? चटक। चटक किसे कहते हैं? नैवेद्य से। तो ये चटक नाम कैसे पड़ा? पहले ये सरौता, चाकू, ये सब चीज़ कम होती थी। बोले भाई नैवेद्य लाओ नैवेद्य, तो उनने नारियल को चटकाया, तो बोले क्या? बोले ये चटक। तब से इसका नाम क्या पड़ गया? चटक पड़ गया, है ना। तो द्रव्य पूजा को भाव पूजा बनाना। साधु पूजा करते हैं क्या? अरे बोलिए ना पंडित जी, साधु पूजा करते हैं क्या? कैसे करते हैं? कभी देखा किसी साधु को पूजा करते देखा है आपने? हाँ, अब आई बात आपके समझ में। वो प्रैक्टिकल करते हैं, जो पूजा पहले करी है उसका प्रैक्टिकल करते हैं। क्षुधा रोग विनाशनाय के लिए तुमने चटक चढ़ाई है, वो एक टाइम आहार करते हैं। ये इसका प्रैक्टिकल है। पूजा का मतलब अकेले अष्टद्रव्य से पूजा नहीं होती है। पूजा का मतलब सम्मान, पूजा का मतलब भक्ति, पूजा का मतलब Aarti, पूजा का मतलब है गुणानुवाद, किनका? भगवान का। इन सब चीज़ों का जो अर्थ निकलेगा उन सब का नाम पूजा है। लेकिन बस एक प्रचलन हो गया है कि अष्टद्रव्य से जो करता उसे ही पूजा कहते हैं, जो दीपक से करता उसे Aarti कहते हैं। बस एक प्रचलन हो गया है। बाकी पूजा का अर्थ देखें तो ये सारे अर्थ पूजा के ही हैं जो मैंने अभी बताए। तो भूख एक रोग है और भोजन एक, अरे बोलिए ना, दवाई है। ठीक है, आपसे तो बोला भी नहीं जा रहा, मैं त्याग थोड़ी करवा रही हूँ, बुलवाई तो रही हूँ ना। अब आप कहोगे माता जी बुलवा दिया तो फिर त्याग भी करना पड़ेगा, है ना।
तो रोग है, क्या है? क्षुधा रोग विनाश। सबसे पहले तो ये स्वीकार करो कि भूख एक रोग है, भूख एक दोष है, ये मानना पड़ेगा, ये श्रद्धा में लाना पड़ेगा। श्रद्धा जानते हो, विश्वास जानते हो, भले काम कुछ भी कर रहे हो मगर श्रद्धा सही होनी चाहिए। यदि श्रद्धा तुम्हारी पक्की है, सही है, तो कभी ना कभी गाड़ी लाइन पर आ जाएगी। और जब यही नहीं पता है कि भूख एक रोग है, फिर तो चटकारे ले लेके खाओगे। अष्टमी हो या चतुर्दशी, आलू भी नहीं छूटने वाला, फिर तो तुम्हारा रात्रि भोजन भी नहीं छूटने वाला। जब तुम्हें पता ही नहीं है, तुमने इस बात को जाना ही नहीं है, इस बात को माना ही नहीं है कि भूख एक रोग है और भोजन एक दवाई है। अब मुझे बताओ, जब आप बीमार होते हो तो डॉक्टर के यहाँ जाते हो, डॉक्टर कहता है दिन में तीन बार लेनी है और दूध से लेनी है, और तीन बार में एक आप ग्यारह बजे, एक आप चार बजे और एक आप रात को नौ बजे। आपको तीन बार दवाई लेनी है और टाइम से लेना, टाइम का ध्यान रखना। अब बताओ, दवाई लोगे कि नहीं लोगे? लोगे। कितने बार लोगे? तीन बार लोगे। अच्छा, किस चीज़ से लोगे? ऐसा क्यों कर रहे हो? डॉक्टर ने बताया। डॉक्टर पे विश्वास है, डॉक्टर पे श्रद्धा है। आपने दवाई का नाम पत्ते पे पढ़ा नहीं कि क्या लिखा है, बस डॉक्टर ने लिख दी और जो दुकान वाला है उसने दे, तुमने पर्चा पकड़ाया और उसने दवाई दे दी, और तुमने लाके जितने बजे कहा था बड़ी श्रद्धा से, अब मैं ठीक हो जाऊंगा, डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छी दवाई दी है, डॉक्टर साहब ने कहा तुम ठीक हो जाओगे, अब मैं ऐसे ही करूंगा जैसे डॉक्टर साहब ने कहा। कितनी दवाई खाना? दो गोली सुबह खाना है, दो गोली दोपहर में खाना है, और रात को सोते समय तीन गोली खाना है, एक नींद की और डाल दी, तीन गोली खाना है। अब तुम्हें पता नहीं कि ये नींद की दवाई है, तुम्हें पता नहीं है, लेकिन डॉक्टर ने लिख दी है, खाना है तो खाना है, ठीक है ना। अब आपने बड़ी श्रद्धा के साथ में दवाई खाई, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं कि दवाई एक पीने वाली दवाई दी, बड़ी मीठी सी दवाई थी, तो वो पीने वाली एक चम्मच पीनी थी और बड़ी स्वादिष्ट दवाई थी, आप कितनी पियोगे? एक चम्मच ही पियोगे या उससे ज़्यादा पियोगे? हैं? नहीं नहीं, बड़ी स्वादिष्ट दवाई है, दो चम्मच ले लो। नहीं, क्यों भाई? दवाई है, दवाई की तरह खाएंगे, ऐसे थोड़ी कि कुछ भी खा लें, कितना भी खा लें। दवाई खाने की लिमिट होती है, बोलिए ना, हैं? दवाई खाने की लिमिट होती है, दवाई दवाई के हिसाब से खाई जाती है। तो भोजन को आपने क्या समझ रखा है?
भोजन भी दवाई है। भोजन में सारे विटामिन्स हैं, भोजन में सारे कैल्शियम हैं, भोजन में, और किस में ज़्यादा है किस में कम है ये देखने वाली बात है, लेकिन है तो सारे वो तत्व जो इस शरीर को आवश्यकता होती है, और उन तत्वों को जितनी आवश्यकता है उतना ग्रहण किया जाए तो वो दवाई का काम करते हैं, और यदि आप ज़्यादा ले लोगे तो वो जहर का काम करते हैं। बोलिए हाँ या ना? है? अब पानी अच्छी चीज़ है कि नहीं है? अच्छी चीज़ है, ठीक है। पानी अच्छी चीज़ है या नहीं? पानी से जीवन मिलता कि नहीं मिलता? ठीक है। अब एक काम करो, रोज़ सुबह दो केला खाओ और फ्रिज का दो गिलास ठंडा पानी पी लो। बोलिए ना भाई, पानी भी अच्छी चीज़ है और केला भी अच्छी चीज़ है, हैं? और उसके साथ एक गिलास अनार का जूस और पी लो, और उसके ऊपर एक अनार का जूस भी बहुत अच्छा होता है, ऐसा नहीं है अनार का जूस खराब होता है, अनार का जूस भी बहुत बढ़िया होता है। फिर एक गिलास मौसम्बी का जूस और पी लो। बोलिए क्या होगा? हैं, खड़े हो पाओगे? और जरा एक महीना लगातार पी लो, नमो सिद्धाणम हो जाओगे। बात समझ में आई कि नहीं आई? केला भी अच्छा है, अनार का जूस भी अच्छा है, पानी भी अच्छा है, हैं, मौसम्बी का जूस भी अच्छा है, लेकिन कोई चीज़ कितनी भी अच्छी हो, हर चीज़ का एक तरीका होता है, एक लिमिट होती है, और लिमिट नहीं होगी तो शरीर बीमार हो जाएगा। तो बीमार होने में कोई दूसरा कारण नहीं है, हम खुद कारण हैं। ना खाने का ज्ञान कि किसके ऊपर क्या खाना, ना ये पता कि मेरे शरीर की प्रकृति क्या है तो मुझे क्या खाना, वात प्रकृति है कि पित्त प्रकृति है कि कफ प्रकृति है, उसमें क्या खाया जाता ये भी नहीं पता है। बस अच्छा लगना चाहिए जीभ को, बस वो खाना है। मैंने एक बार बताया था ना कि एक महिला थी कि तो उसके अपने बच्चे को लेके आई, करीब तेरह चौदह साल का बच्चा था। तो बोले माता जी इसको ना बहुत सांस फूलती है इसकी, ये बहुत परेशान है, अभी से इतना छोटा सा है और बहुत परेशान है। तो मैं समझ गई माँ माँ का प्यार है, उसने बीमार कर दिया है। तो मैंने उससे कहा कि तुम तुम्हारे घर में एसी है? बोले माता जी एसी से तो ये बाहर निकलता ही नहीं है। बड़े आदमी थे, पैसे वाले थे, एसी के बिना कैसे रहेंगे? हाँ एसी तो बहुत ज़रूरी है, भले नुकसान करे मगर एसी है, बड़ा आदमी तो दिख रहा है। पैसे का उपयोग करने, भाई कहाँ उपयोग करो? पैसे का उपयोग आत्मा में तो हो नहीं सकता है, पैसे का उपयोग कहाँ होगा?
शरीर पे ही होगा। किस पे होगा? शरीर पे होगा। तो कैसे होगा? खा के होगा, पहन के होगा, कूलर से होगा, एसी से होगा, कोठी से होगा, गाड़ी से होगा, बंगला से होगा। इन्हीं चीज़ों से तो शरीर का उपयोग करेगा, बाहर की चीज़ों का। तो धन का उपयोग शरीर में होता है। बोले हाँ माता जी, बोले ये तो ये एक मिनट एसी के बिना नहीं रहता है, लाइट जाती है और जितनी देर में जनरेटर चलना हो उतनी देर भी इसको ये परेशान हो जाता है। ठीक है। मैंने कहा स्कूल, बोले स्कूल जाता है वो तो एसी है इसका। मैंने कहा जिस गाड़ी में जाता है, बोले वो गाड़ी भी एसी है। और बोले मेरे बच्चे गर्मी के दिन में स्कूल जाते हैं तो जब ये लौट के आते मैं तो इनका इंतज़ार करती हूँ। भाई क्या इंतज़ार करती हो? दो दो गिलास दोनों के लिए अनार का जूस तैयार रखती हूँ। अब गर्मी का मौसम है, पैसे का उपयोग करना है, तो भाई अनार है तो कहाँ उपयोग करेंगे? शरीर में। तो बोले फिर मैं इन दोनों बच्चों को अनार का जूस देती हूँ, फिर ये देती हूँ, वो देती हूँ। मैंने कहा बस हो गया काम। पहली बात उसको गर्मी लगी कहाँ? तो अब मैंने कहा वो बच्चा बीमार नहीं होगा तो क्या होगा? पहली बात उसे बिना एसी में रखो। बच्चे हैं, बच्चों को ठंड ज़्यादा लगती है, तो जब ठंड ज़्यादा लगती है तो उन्हें धूप की भी ज़रूरत पड़ती है, और जितना धूप से दूर रहेंगे, जितना बचेंगे, उतना शरीर कमज़ोर हो जाएगा, है ना। आजकल महिलाओं में विटामिन डी बहुत कम हो रहा है, हाँ या ना? महिलाओं में क्यों हो रहा, क्या कारण है बताइए, आप ही बताइए। चलिए, पहले की महिलाएं पानी खींचने जाती थी, है ना, कुएं में। तो कुआं कोई घर के अंदर तो होता नहीं था, कुआं तो बाहर ही होता था। तो वो धूप में पानी खींचती थी, नदी जाती थी, धूप में कपड़े धोती थी, मंदिर जाती थी, धूप में जाती थी। और घर में आंगन होता था तो वहाँ पे सुखाने के लिए, चलो बैठने का टाइम ना हो तो बात अलग है, अब पापड़ बना रहे हैं तो पापड़ सुखाने गए हैं, खींचला बना रहे हैं खींचला सुखाने गए, और गेहूं हैं, गेहूं धोए हैं घर के तो वो सुखाने के लिए गए, फिर हाथ फेरने गए, कभी कपड़ा सुखाने गए, कभी कुछ कर, वो दस बार धूप में जाती थी तो उनके शरीर में जो विटामिन डी कम हो रहा था वो पूरा हो जाता था, और धूप में बैठ भी लेती थी। अब आजकल की महिलाएं घर के अंदर ही कपड़े सुखाती हैं, गेहूं के ना गेहूं धोने के नाम पे आटा बाजार का आ जाता है, बड़ी पापड़ बाजार के आ जाते हैं, पानी उन्हें भरना नहीं पड़ता, नल खोला और पानी मिल जाता है। मंदिर वो गाड़ी से जाती, बिना गाड़ी के मंदिर नहीं जाती हैं। नंगे पांव वो पैदल नहीं चलती तो एक्यूप्रेशर नहीं होता है। अब वो बीमारियां नहीं होंगी तो क्या होंगी? शरीर प्रकृति के हिसाब से बना है। किसके हिसाब से? जैसे जानवर है ना, जानवर कैसे जीते हैं? प्रकृति के हिसाब से। उनका कोई घर नहीं है, उनका विटामिन कहाँ से पूरा होता? जैसे तुम्हारा शरीर है तो पशुओं का भी शरीर है, विटामिन तो उनको भी चाहिए ना। अरे बोलिए ना, विटामिन तो उनको भी चाहिए, तो उनका विटामिन कहाँ से पूरा होता? पूरे दिन धूप में रहते हैं, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, धूप में रहते हैं, तो क्या होता है? उनका विटामिन वहां से पूरा हो जाता। वो तो अकेले हरी हरी घास खाते हैं, मात्र घास खाते हैं, उसके बाद भी उनको कोई विटामिन की कमी नहीं होती है, है ना। यानी कि एक हरी घास से उनका पूरा जीवन चल जाता है। तो एक काम करो, फिर वही हरी हरी घास सब लोग खाना शुरू कर दो। लेकिन नहीं, मनुष्य हैं, इनके पास सुख ज़्यादा है, इनके पास में इनको पुण्य के उदय से मनुष्य पर्याय मिली है, ये व्यंजन बना के खा सकते हैं, ये दुनिया भर के तरह तरह के पकवान बना के खा सकते हैं, ये पूरा स्वाद ले ले के खा सकते हैं। इनके लिए अकेले हरी घास नहीं है। लेकिन खाओ कितना, जितना जरूरी है शरीर में। गाय कितना खाती है? जितना जरूरी है, बाकी बैठ के जुगाली करती है, वो ज़्यादा नहीं खाती है। तो भोजन एक दोष है, एक रोग है। भूख एक रोग है और भोजन एक दवाई है। जैसे दवाई जितनी ज़रूरत हो उतनी खाई जाती है, ऐसे ही भोजन जितना ज़रूरी हो उतना ही खाना चाहिए। कितना भी पेट भरा के खाया हो और एक रसगुल्ला सामने आ जाए, भाई साहब एक ले लो ना, नहीं नहीं भाई साहब बहुत पेट, नहीं नहीं एक तो ले लाओ, अब तुम कह रहे हो तो ले ही लेते हैं, फिर मना नहीं करी जाती है। एक बार तो एक बहन जी आई, सर्दी का मौसम था और, और दिसंबर का मौसम था, दिसंबर में जाड़ा अच्छा पड़ रहा था और उनको इतना जुकाम बहे जा रहा बहे जा रहा। तो अब महिलाओं की तो चर्चा करने की थोड़ी सी अपनी फीलिंग बताने की बहुत ज़्यादा आदत होती, मुझे ऐसा लग रहा है, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, बहुत ज़्यादा आदत होती, क्योंकि ज्ञान का विषय है नहीं इनके पास में है। जो काम ये करती हैं वो रूटीन के काम है, तो उन पे ही चर्चा चलती रहती है, अपनी फीलिंग पे चर्चा चलती रहती है। तो अब वो आई, बोले माता जी बहुत जुकाम हो रहा है। तो मैं ऐसा हुआ कि वो कल रात को ना बेटे ने क्या किया, शिकंजी बनाई। कब?
रात में। अब शिकंजी का मतलब समझते, नींबू की, और वो भी रात में, दो दिन में दोपहर की धूप में पी लो तो फिर भी थोड़ी बहुत पच जाए हैं, लेकिन बनाई भी वो रात में। अब रात में बनाई तो मैंने तो बेटे को मना किया, नहीं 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 पीना, लेकिन वो माना नहीं। अरे वो नहीं माना कि तुम नहीं मानी, कह देती मुझे नहीं पीना है, नहीं पीना तो नहीं पीना, उसका क्या मतलब होता। वो कोई कितनी जबरदस्ती करे, नहीं पीना तो नहीं पीना है। नहीं वो माना नहीं, अरे वो नहीं मानी तुम नहीं मानी। उसने एक बार कहा होगा मम्मी लो ना, अरे मम्मी ले लो ना, बस इतना कहा होगा, और मम्मी ने डकार लिया। अब मम्मी से भी नहीं रह गया, इतनी बढ़िया टेस्टी शिकंजी, और उसमें बढ़िया नमक भी डाला, थोड़ा सा जीरा भी डाला, बढ़िया अच्छा, बहुत बोले बहुत अच्छी बनाई थी उसने। मैंने कहा बहुत बढ़िया, फिर मैंने पी ली। फिर क्या हुआ, अब वो नाक से निकल रही है, अब फिर जुकाम हुआ है, थोड़ा बुखार भी आएगा। अब बुखार हुआ है, जुकाम हुआ है, जब ये ठीक होंगे तो फिर खांसी भी आएगी। अब भुगतो, एक एक मिनट का सुख कितनी देर का दुख देकर जा रहा है। मैंने एक और उदाहरण बताया था, जो उदाहरण मेरे सामने थे वही, एक वो छोटा बच्चा था, उसको इतना कफ निकलता था, खूब कफ निकलता था, बिल्कुल बिल्कुल जरा सा छः सात महीने का बच्चा, गर्मी का दिन, जून का महीना, तो वो उसकी वो अपने पीहर आई थी गर्मी के दिनों में, तो उसकी जो नानी थी वो लेकर के आई अपनी बेटी को और बेटी की बेटी को। तो बोले माता जी इसको बहुत जुकाम रहता है। मैंने कही बात क्या, मैंने कही भैया मुझे, मैं उनको पहचानती थी, मैं जानती थी, मैंने कहा ज़रूर इनने अपने प्रेम में बीमार कर रखा है। तो मैंने कहा इसे एसी में रखते हो? बोले हाँ। मैंने कहा इसको खिलाते पिलाते क्या हो? बोले बेटी नहीं मानती, वो कभी बनाना शेक खिला पिलाती है, कभी मैंगो शेक पिलाती है, कभी मतलब इस तरह की। भाई बड़े आदमी हैं, फल खाते हैं, रोटी थोड़ी खाएंगे, फल ही खाएंगे। तो अब हुआ यूं कि मैंने कहा और एसी में? बोले ये बिल्कुल फुल एसी करती है जब ये सोती है तो, और बिल्कुल जहां हवा आ रही है उसको वहां सुलाती है, और इसका जरा सा एसी बंद कर दूं तो ये मेरी मेरी बेटी नहीं मानती है। बात समझ में आई कि नहीं आई? मैंने पहले भी कहा था बच्चों को सर्दी ज़्यादा लगती है, और तुमने एसी में सुलाया, मैंगो शेक पिलाया। मैंने कहा तुम्हारे प्यार ने बीमार किया, ये बीमार नहीं है। अब इतनी छोटी सी बच्ची को जब तुम ऐसे करोगे तो बचपन में उसके फेफड़े खराब हो, हो जाएंगे, और जिसके फेफड़े तुमने बचपन में खराब कर दिए अब उसका पूरा जीवन मुश्किल हो जाएगा जीना। ये आजकल की मम्मियाँ इतना प्यार करती हैं अपने बच्चों को कि प्यार में बीमार कर देती हैं।
ये भी कहा जाता कि पहले की मम्मियाँ बच्चों को जब रोते थे तो थोड़ी देर रोने देती थी, रोता रह भी नहीं, थोड़ी देर उसका गला मजबूत हो जाता था, उसकी आवाज़ निकलनी <laughs> शुरू हो जाती थी। हाँ बिल्कुल, ये भी वैज्ञानिक तथ्य हैं। बच्चा रोता है, ऐसा नहीं कि तुम दिन भर रुलाने लगो, माता जी ने कह दिया तो, हाँ नहीं, लेकिन एक बार में पूर्ति कर देते ये भी गलत है, फिर वो हमेशा के लिए वैसे ही हो जाता है। तो बंधुओं, ये दोष है, भूख एक दोष है। अब दोष को हम दवाई ना देकर, बीमारी को हम दवाई ना खा के, हम उसे जबरदस्ती, और दवाई सिर दर्द की दवाई है या तुम्हारी नींद की दवाई है। नींद की दवाई कितनी खानी पड़ती है? एक गोली, और कोई होगा तो आधी गोली, इससे ज़्यादा खाओगे क्या? नहीं भाई, दवाई बहुत अच्छी होती है, चलो मैं दस गोली खा लेता हूँ। अब वो दवाई क्या बन जाएगी? जहर। मैंने क्या कहा, जैसे दवाई ज़्यादा खाते हो तो वो जहर बन जाता है, ऐसे भोजन ज़्यादा करोगे तो वो भी जहर बन जाएगा। तो इसको कंट्रोल करने के लिए भगवान महावीर ने उपवास बताए हैं, व्रत बताए हैं। हैं इतने सारे व्रत होते हैं, भक्तांबर के व्रत, इसके व्रत, उसके व्रत। तो ये व्रत क्या है? ये भोजन से मोह त्याग करने का साधन है, राग त्याग करने का साधन है, कंट्रोल करने का साधन है, संयम प्राप्त करने का साधन है। इसके बिना जीवन में संयम आने वाला नहीं है। अब खुद से तो होता नहीं है, तो भगवान महावीर ने जो व्रत बताए हैं उससे करोगे तो तुम्हारा संयम भी हो जाएगा, त्याग भी हो जाएगा और स्वास्थ्य भी हो जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं? तो भोजन पर संयम, कंट्रोल रखना, ये ही इस क्षुधा रोग नाशने का एक तरीका है। चलिए मैं तीन चीजें बोलूंगी, आपको कहना बड़ा ही महत्व है। करने में भजन का, रिश्तों में कजन का, और संयम में भोजन का, लेने में सांस का, बहू के लिए सास का, और करने में उपवास का, धर्म के प्रचार का, अच्छे विचार का, और जीवन में शुद्ध आहार का।
सुनने में ईयर का, छोड़ने में बियर का और आने वालों में ग्वालियर का। शास्त्रों में समय सार का, तीर्थों में गिरनार का और आने वालों में मुरार का। और कहाँ से आए? गुजरात। भोजन में भात का, मुख में दांत का और आने वालों में गुजरात का। बोलिए चौबीसों भगवान की। एक और, फूल में कली का, तपस्या में बाहुबली का और अब आने वाले समय में दिवाली का।
बड़ा ही महत्व है,
पहाड़ के पास खाई का, घर में ताई का और दिवाली की सफाई का।
बड़ा ही महत्व है।
बोलिए चौबीसों भगवान की।
नहीं की जय।
तीन से जहाजपुर आने की इच्छा थी। पहले भी रिजर्वेशन हुआ मगर कोरोना के काला कारण हम लोग यहाँ नहीं आ पाए। आज यहाँ दर्शन करके मैं धन्य हुई हूँ। कल मुझे ऐसा लगा कि अपना जन्म सफल हुआ और ऐसा ही इस क्षेत्र की आ, महिमा बढ़ते रहे और सब भाविकों को इससे लाभ मिले, यही मेरी कामना है, यही यह मेरी इच्छा है। और माता जी के चरणों में मैं आ, भावना करती हूँ कि मेरा भी कल्याण हो, मेरा भी समाधि मरण हो, मेरी भी भक्ति बढ़ते रहे और निरोगी आयुष्य मुझे प्राप्त होवे। आखिरी तक, आखिरी दम तक मैं नमोकार मंत्र का स्मरण करते रहूँ, यही भावना के साथ मैं यहाँ विराम देती हूँ।
आज मुनि सूरत भगवान के दर्शन करके मैं अतिशय धन्य धन्य हो गया हूँ। प्रभु के मस्तक पे शांति धारा करके मुझे ऐसे लगा कि सब बांधे हुए कर्म अब धुल गए हैं और मेरा समाधि मरण होना निश्चित हो गया है। इस क्षेत्र की ऐसी ही प्रगति होए, निरंतर यह क्षेत्र कीर्ति को प्राप्त होता रहे और सृष्टि भूषण माता ने जो भी सपने देखे यहाँ सब साकार हो जाए और सबका मंगलमय हो, मेरा भी समाधि मरण हो, ऐसी प्रभु के चरणों में प्रार्थना करके मैं यहाँ विराम देता हूँ।
कंचन की थाल को सजाओ रे आज, रत्नों की थाल को भर लाओ रे आज। आओ आओ करे रे गुणगान Aarti भगवन की। आओ आओ करे गुणगान Aarti भगवन की।
आओ आओ करे रे गुणगान Aarti भगवन की।
पिता सुमित्र के राज दुलारे, माँ पद्मा जी के नैन।
अपने इस मानव भव को सफल बनाने का आपके जीवन में आया है अभूतपूर्व अवसर। स्वस्ति धाम प्रणेत्री परम विदुषी लेखिका भारत गौरव आर्यिका श्री स्वस्ति भूषण माता जी की पावन प्रेरणा एवं मंगल आशीर्वाद से मध्य प्रदेश की धन्य धरा पर स्थित सिद्ध क्षेत्र सोनागिर के पवित्र पर्वत पर बन रहा है भव्याति भव्य सहस्त्रकूट जिनालय। आप अपने व अपनों के नाम से एक प्रतिमा अथवा एक से अधिक प्रतिमाएं विराजमान कर सहस्त्र पुण्य के भागीदार बने। एक प्रतिमा की न्यौछावर राशि एक लाख ग्यारह हजार रुपए मात्र। अपनी स्वीकृति प्रदान करने हेतु दिए गए नंबरों पर शीघ्र संपर्क करें।
चलो रे चलो रे चलो चलो रे चलो रे चलो चलो जहाजपुर।